Hi guys, welcome to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में आपके जितने सारे कमेंट्स हैं सारे कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। जितने सारे कमेंट्स आप सभी ने मुझसे किए हैं कोशिश करूंगा जितने सारे हो सके मैं कमेंट का रिप्लाई दूंगा। एक वीडियो में तो कवर नहीं हो पाएगा, लेकिन मैं दो तीन वीडियो भी बना दूंगा इसके ऊपर, और आपके जितने भी डाउट्स हैं एडमिशन रिलेटेड सारे कमेंट्स का मैं रिप्लाई दूंगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला कमेंट है लाफिंग राज के तरफ से। ब्रो, पिछले वीडियो में सीईटी भुवनेश्वर का डॉक्यूमेंट के बारे में जो आपने वीडियो अपलोड किया था वो वीडियो पे वो वीडियो पे इंटरनल स्लाइडिंग के बारे में कुछ बताया नहीं। So I request you, internal sliding के ऊपर में एक पीडीएफ है नोटिस पे, उसके बारे में एक शॉर्ट वीडियो अपलोड कर दो, समझ में नहीं आ रहा है। ओके, इंटरनल स्लाइडिंग के ऊपर मैं एक वीडियो बना दूंगा लाफिंग राज, लेकिन शॉर्ट वीडियो नहीं बनाऊंगा, मैं फुल वीडियो बनाऊंगा ताकि अच्छे से आपको समझ में आए। ठीक है, क्योंकि शॉर्ट में ती-, साठ सेकंड में समझाना मेरे हिसाब से पॉसिबल नहीं है। मैं एक तो कंप्लीट वीडियो बना दूंगा what is internal sliding. आप सारे लोग जो ये वीडियो को देख रहे हो आप वो वीडियो को देखना, क्योंकि आपके लिए भी वो काम में आएगा। उसके बाद आएगा what to be filled in the biometric details. Biometric details में आपका पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, आपके फिंगरप्रिंट। फिंगरप्रिंट कैसे आप अपलोड करोगे, फिंगरप्रिंट अपलोड करोगे, फोटो खींचकर आप पीडीएफ अपलोड कर दोगे। व्हाट, अरे भाई एडमिशन तो हो गया, कॉलेज कब से स्टार्ट होगा? कॉलेज कब से स्टार्ट होगा उसका भी नोटिफिकेशन आएगा, मैं उस, उसका भी आपको बताऊंगा। आप टेंशन मत लो, मैं जब तक हूँ आईजीआईटी में आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है। हेलो सर, दयाकरी टिके कहिबे कि ऑनलाइन फीस पेमेंट परे प्रोसेस कौन प्लीज़। ऑनलाइन फीस पेमेंट के बाद आपको उसका प्रिंट आउट डाउनलोड करना है, प्रिंट आउट डाउनलोड करने के बाद कॉलेज में रिपोर्ट करना है। और क्या, फीस पेमेंट सक्सेस और रिसिप्टटा केमती डाउनलोड करिबा, कंट्रोल पी दबा के प्रिंट आउट निकालना है। मोते कॉलेज रे मो आईडी नंबरटा फर्स्ट मांगिले, तापरे कहिले प्रिंट आणिछ कि पेमेंट र, मु कहली नाही मोर नाही से मोर चार प्रिंट करे की देला। तो अच्छा है ना यार, बढ़िया है, और क्या टेंशन वाली बात नहीं है। कॉलेज में अभी एडमिशन के टाइम पे आपको कोई कुछ दिक्कत नहीं करता, आपका हेल्प करने की सब कोशिश करता है। बढ़िया आरजे। मलेचा स्लेयर का मैसेज है, ब्रो मेरा रिसिप्ट शो नहीं कर रहा है, कल मेरा एडमिशन है, बहुत टेंशन लग रही है। टेंशन मत लो, आपका एडमिशन का 24 आवर पहले आप चेक कर लेना, आपका सारा चीज़ शो करेगा, आपका फीस पेमेंट भी शो करेगा। आप अगर रिसीट नहीं निकाले हो तो कोई बात नहीं, कॉलेज में जाना, कॉलेज वाले खुद रिसीट निकाल देंगे, तो टेंशन वाली कोई बात नहीं है। ब्रदर ये जो स्कॉलरशिप फर्स्ट ड्रीम का मैसेज है, ब्रदर ये जो स्कॉलरशिप फर्स्ट सेमेस्टर के बाद अप्लाई होगा, नहीं, ये जो स्कॉलरशिप है इसका आपका नोटिफिकेशन अक्टूबर या नवंबर महीना में आता है, तो वही हिसाब से देख लेना, आप ऑनलाइन चेक करते रहना। जो वेबसाइट का नाम है वो है ओडिशा स्कॉलरशिप, ठीक है, वहाँ जाके आप चेक करते रहना कि कब स्कॉलरशिप आ रहा है। ऑलमोस्ट आपका नवंबर, अक्टूबर नवंबर ये इसके आसपास ही आता है।
आशीष कुमार बेहरा, भाई मैं आपको नंबर चाहता हूँ due to my fee payment. Sorry bro, number मैं नहीं दे सकता, लेकिन आप कमेंट सेक्शन में पूछो, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई कर दूंगा, बिकॉज नंबर मैंने कुछ लोगों को दिया है तो वो थोड़ा सा ज़्यादा ही दिक्कत हो जा रहा है अभी, तो मैं नंबर नहीं दे सकता, सॉरी। लेकिन आप कमेंट कीजिए, मैं हर कमेंट का रिप्लाई करता हूँ, तो आपके कमेंट का भी रिप्लाई कर दूंगा। पीयूष पंडा का मैसेज है, भाई सिर्फ रजिस्ट्रेशन करने के ट्वेल्व आवर्स बाद ही पेमेंट शो करेगा क्या, या उससे पहले भी शो कर सकता है? देखो, आपका एडमिशन से एक दिन पहले आपका पेमेंट शो करेगा, वो ट्वेल्व आवर रजिस्ट्रेशन से मैटर ही नहीं करता है। आपका एक दिन पहले, मतलब जैसे अगर कल आपका एडमिशन है तो आज आपका पेमेंट वेमेंट शो करना स्टार्ट हो जाएगा। तो आज रात तक आप ट्राई करना, अगर आपका कल एडमिशन है तो आपका पेमेंट शो भी करेगा, डाउनलोड भी हो जाएगा, हर चीज़ हो जाएगा। सौमिक नायक का मैसेज है, भाई जो कॉलेज के नोटिस में लिखा है थर्टी फोर थाउजेंड फ़ी है फॉर एस सी एस टी, तो पहले के पाँच हज़ार फीस इसमें से माइनस नहीं, नहीं माइनस नहीं करना है, वो जो फीस है वो अलग है, ये जो फीस है आपका अलग है, तो फाइव थाउजेंड माइनस नहीं करना, आपको पूरा थर्टी फोर थाउजेंड पेमेंट करना है। उसके बाद मैसेज है कमिंग सून का, hi sir, is there any process to take admission in IGIT Sarang hostel, sir please बताइए। हॉस्टल का एडमिशन का कुछ प्रोसेस नहीं है, आपका जेईई मेन के रैंक के हिसाब से आपको हॉस्टल मिलता है, उसका भी लिस्ट आएगा कौन कौन से बच्चों को हॉस्टल मिला है, तो उसका आप टेंशन मत लो, वो आपका लिस्ट आता है कि जेईई मेंस में जिसका अच्छा रैंक है उसको पहले हॉस्टल मिलता है, बाकी वही हिसाब से हॉस्टल मिलते जाता है। उसमें से अगर कोई बच्चे हॉस्टल नहीं लिखेंगे, नहीं लेते हैं, तो फिर अपडेटेड हॉस्टल लिस्ट फिर से निकलता है। तो आप अप्लाई करना नहीं, इसमें अप्लाई नहीं कर सकते, जिस तरह से आप सीईटी भुवनेश्वर में अप्लाई कर सकते हो, आईजीआईटी में अप्लाई नहीं कर सकते। क्विक नॉलेज प्लस, पेमेंट कैसे करें, please give me a reply. Payment करने का तरीका वही सिंपल है, आपका मैंने बताया पूरा पेमेंट का प्रोसेस किस तरह से किया जाता है, तो आप ऑनलाइन लॉगिन करके ही अपना पेमेंट कर सकते हो। लेकिन ट्वेंटी आपका जब एडमिशन का एक दिन पहले ही आपका ये साइट ओपन होता है, मतलब आपका वो पेमेंट दिखाएगा, वरना उससे पहले पेमेंट जीरो जीरो बोल के शो करेगा। आप वीडियो को पूरा देखिए, मैंने उसमें बताया अच्छे से। हर्षित मित्तल भैया रिपोर्टिंग टाइम क्या है, दस ए एम तक जा सकते हैं, आराम से जा सकते हो भाई, दस ए एम से ही तो एडमिशन स्टार्ट होता है, आप जा सकते हो, लेकिन ट्राई करना थोड़ा जल्दी पहुंचने का, बिकॉज जल्दी जाओगे तो जल्दी एडमिशन होगा, ठीक है। हर्षित मित्तल का सेम मैसेज था, मैंने रिप्लाई कर दिया। नाइट का message, IGIT payment option not showing, show करेगा भाई, ट्वेंटी फोर आवर पहले चेक कर लेना आपका रजि-, आपका कॉलेज जाने से पहले, ठीक है, आपका शो कर जाएगा। सलोनी का मैसेज है, रजिस्ट्रेशन के बाद फ़ी पेमेंट कैसे करें, वही ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर दिए आप, करने के बाद आपको लॉगिन करना है, लॉगिन करने के बाद आपका पूरा आईडी दिखा रहा है वहाँ पर ही, और वो आईडी में ही आपका फ़ीस पेमेंट का भी ऑप्शन दिखाएगा ऊपर में, तो वो पेमेंट में जस्ट आपको क्लिक करना है और वहाँ से आप पेमेंट कर सकते हो। लेकिन पेमेंट आपका तभी होगा ट्वेंटी फोर आवर पहले ही आपका ओपन होता है पोर्टल, उसके बाद ही आप पेमेंट कर सकते हो। सबका ज़्यादातर यही क्वेश्चन है।
बादल का कॉलेज स्टार्ट केबे हब प्लीज़ रिप्लाई एली सिविल। तो नोटिफिकेशन मैं बताऊंगा, डोंट टेक टेंशन, मैं बता दूंगा कब से स्टार्ट होगा। आदित्य नायक भाई प्रिंट डाटा शीट और चेकलिस्ट सेम की, प्रिंट डाटा शीट और चेकलिस्ट सेम की, हाँ same. Mrityunjay Mohanty any any one BTech C S C बता दो यार, कोई कोई बीटेक में हो तो। अमलन ब्रो मोरो आईजीआईटी सिविल एडमिशन ହେଇଗଲା, हॉस्टल अलॉटमेंट ऊपर गोटे वीडियो हो। हॉस्टल अलॉटमेंट के ऊपर में कोई वीडियो हो नहीं सकता, लेकिन मैं फिर भी एक तो बता दूंगा, बहुत जन का ये डाउट है, कोई शायद ये वीडियो ना देखे, हॉस्टल के बारे में बता दूंगा कैसे उसमें एडमिशन होता है। एडमिशन पाई कितने टाइम लगिबो कॉलेज रे, ऑलमोस्ट आप समझ लो सुबह जाओगे तो आपका शाम तक हो जाएगा। सेम मैसेज इनका बार बार यही सेम क्वेश्चन है। अमलन का मैसेज है, हम अच्छा इन लोग अपने आप को अपने दोस्तों के बीच में रिप्लाई चल रहा है, सॉरी। रेशमा रानी का मैसेज है, भाई आईजीआईटी का फीस भी इसमें पेमेंट करने से होगा या कॉलेज की वेबसाइट में रजिस्ट्रेशन टाइम पे ही करना है? नहीं नहीं, कॉलेज का टाइम में रजिस्ट्रेशन जब ऑनलाइन रजिस्टर करते हो उसके बाद ही आपको फीस पेमेंट करना है, ठीक है। ये हम लोग आईजीआईटी सारंग का नेक्स्ट ईयर से आपका एसबीआई कलेक्ट से होगा, अभी आपका सिर्फ होगा जो आपका जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जहाँ से आपने किया है वहीं से आपका फीस पेमेंट होगा इस बार। यूनिट एक्स का मैसेज है, एजुकेशन लोन के लिए सिटी भुवनेश्वर का क्या डॉक्यूमेंट चाहिए? तो एजुकेशन लोन के ऊपर तो मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड किया है, अब वो वीडियो जाके देखिए आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। एजुकेशन लोन के ऊपर मैंने एक तो डेडिकेटेड पूरा वीडियो बनाया है कि एजुकेशन लोन कैसे लिया जाता है, पूरा आप वो वीडियो को अच्छे से देखिए, आपको सब समझ में आ जाएगा। इशिका दारूवाला का मैसेज है, what is your branch Arif भैया? My branch is civil engineering. Aditya Nayak का मैसेज है, print filled in data sheet और चेकलिस्ट सेम किया। अकुला बिश्वई का मैसेज है, और thanks bro, I am now officially student of IGIT Sarang, congratulation brother. Pallavi Priyadarshini का मैसेज है, thank you so much brother, I had completed my registration also payment, so very very welcome. और रजिस्ट्रेशन भी कंप्लीट हो गया, मुझे थैंक यू बोलने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। उसके बाद है मृत्युंजय महांती का, फिजिकल रिपोर्टिंग के वक्त भी पैसा देना होगा क्या? अगर हाँ तो कितना? नहीं दे सकते हैं, उससे पहले आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन में पैसा देना है। नाइट का मैसेज है, ट्वेंटी फोर आवर्स हो गया, payment option not showing. Payment option दिखाएगा मेरे दोस्त, आपका एडमिशन का चौबीस घंटा पहले पोर्टल खुल जाएगा आपके लिए और आपका दिखा देगा, ठीक है। कल्पात्रु बिस्वाल का मैसेज है, भाई आईजीआईटी के साइट से रजिस्ट्रेशन करते हुए ट्वेंटी फोर आवर्स हो चुका है, नहीं दिखा रहा पेमेंट। दिखाएगा दिखाएगा भाई, टेंशन मत लो। सो वो एंटी रैगिंग एफिडेविट कैसे बनाना है, नॉन जुडिशियल स्टैम्प पेपर वाला आपको नहीं बनाना है, कॉलेज जाना, कॉलेज के बाहर ही आपका जहाँ एडमिशन हो रहा है गोबंधु ऑडिटोरियम में, जस्ट उसके रूम के बाहर आपका वकील बैठा हुआ है, जिसका एडवोकेट बोलते हो, एडवोकेट बैठा हुआ है, वो चार सौ रुपया लेगा, आपको दे देगा एफिडेविट, ठीक है, टेंशन मत लो।
अभिजीत अभिलाष पृष्टि का मैसेज है, how many student can stay in Akash Bhavan. एक रूम में तो चार बच्चे रहते हैं, तो उतना मैं बता नहीं सकता टोटल कितने बच्चे रह सकते हैं। वो ब्रांच वाइज सिलेक्शन होता है कि हर ब्रांच से बीस बच्चे या फिर तीस बच्चे लिया जाता है। वो देखिए आपके ब्रांच से अभी कितना बच्चा लिया जाता है। <clears throat> सुदर्शन महापात्र, और इसका एडमिशन किसका किसका हॉस्टल होगा वो भी मैं आपको बता दूंगा, आप टेंशन मत लेना, ठीक है। अभी हॉस्टल का आया नहीं है। सुदर्शन महापात्र का मैसेज है, IGIT BTech option not activating for twenty four. अच्छा सेम क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है। आशीष बिस्वाल का मैसेज है, bro thanks for your guidance, always welcome brother. भाई मोर आईजीआईटी रे एमसीए जॉइनिंग हे सारिली, टेम्पोररी आईडी कार्ड मिलीगला, एबे स्टडी डिसकंटिन्यू कले रिफंड मिलिबो कि अदर सेंट्रल यूनिवर्सिटी मिलीजिबो तो प्लीज़ भाई रिप्लाई। अगर डिसकंटिन्यू करते हो तो आप जाके एकेडमिक सेक्शन में पूछो, अकाउंट सेक्शन में, वो अगर रिप्लाई रिफंड करेंगे तो ही हो पाएगा। इसके बारे में मुझे कोई आइडिया नहीं है, वो कॉलेज वाले डिसाइड करेंगे, मैं नहीं बता सकता। आप कॉलेज में जाइए, बात कीजिए, आपका क्या होता है वो खुद डिसाइड करेंगे। ओम का मैसेज है, G C E Keonjhar uniform video बहुत जल्दी बना दूंगा तो टेंशन मत लो। अच्छा इसका ऊपर, इसको लिख लेता हूँ, हाँ, जी सी केउंझर, इसके ऊपर एक वीडियो मैं आपके लिए डेडिकेटेड बना दूंगा, don't worry. G C Keonjhar का uniform, okay I make a video on it. भाई IGIT Odisha inter university competition रे पार्टिसिपेट करे ना नहीं? हाँ करे, बहुत सारा कंपटीशन, जैसे आपका हो गया बैडमिंटन हो गया, क्रिकेट हो गया, बहुत सारे कंपटीशन में पार्टिसिपेट करता है, कोडिंग में भी पार्टिसिपेट करता है, बहुत सारे गेमिंग में भी पार्टिसिपेट करता है, बहुत सारे कंपटीशन में पार्टिसिपेट करता है, don't worry. भाई आपके किसी फीमेल फ्रेंड को पूछ के बता दो कि रोहिणी हॉस्टल में रूम, बाथरूम, फूड, सैनिटाइजेशन कैसा है, अच्छा है कि नहीं है। हंड्रेड परसेंट बहुत जल्दी बता दूंगा, don't worry. हाँ बहुत जल्दी इसके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा रोहिणी भवन के ऊपर में, don't take any tension. मैं उसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो आप सभी के लिए अपलोड करूंगा। राज किशोर बिश्वाई का मैसेज है, भाई अब उससे बड़ी प्रॉब्लम है, पेमेंट हो गया लेकिन रिसीप्ट में जीरो जीरो रुपीज़ शो कर रहा है। शो करेगा, ट्वेंटी फोर आवर रुक जाओ, आपका एडमिशन का चौबीस घंटा पहले सब शो करेगा। नहीं भी शो कर रहा है कॉलेज चल जाना, कॉलेज को बोल देना कि प्रिंट नहीं निकल रहा है, वो कॉलेज वाले खुद प्रिंट आउट निकाल देंगे, तो टेंशन मत लो। भैया गर्ल्स ऑफ कैंपस हॉस्टल में रह सकते हैं क्या? नहीं रह सकते हैं, गर्ल्स के लिए कॉलेज में ही रहना है फ्रेशर लड़कियों को, ठीक है। ओ जी जी ओ रजिस्ट्रेशन में गलती होने से ठीक कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते हैं। आर्थर शेल्बी का मैसेज है, भाई आईजीआईटी में वो एंटी रैगिंग वाला एफिडेविट को अपलोड कैसे करे, या एफिडेविट, एफिडेविट को अपलोड नहीं करना है मेरे दोस्त, आपका जो ऑनलाइन एफिडेविट आपने किया है बस उसको अपलोड करना है, जो ऑनलाइन रजिस्टर किया है। आपका जो एफिडेविट बनेगा रुपीज़ ट्वेंटी का स्टैम्प पेपर में, वो कॉलेज में बनेगा, चार सौ रुपया लेगा और कॉलेज में बनेगा। इसका तुम लोग कंफ्यूज बहुत ज़्यादा हो जाते हो यार, कॉलेज में बनेगा वो।
पौलास्टी मेहर का मैसेज, भाई आईजीआईटी का कोई भी नंबर नहीं लग रहा। नहीं लगेगा भाई उनका नंबर, वैसे ही है, बस इसको के लिए दे दिया गया। ब्रो सूट संबलपुर का एक वीडियो बनाओ, बहुत जल्दी बना दूंगा। भाई सीईटी भुवनेश्वर का नोटिफिकेशन आया है, उसके ऊपर एक वीडियो अपलोड कर दो प्लीज़। कर दिया हूँ दोस्त, सीईटी भुवनेश्वर का बढ़िया सा अपलो-, अपलोड किया हूँ, हर एक पॉइंट एक्सप्लेन किया हूँ, जो जो पॉइंट आपको चाहिए, ठीक है। बस इतना ही सारा मैसेज है, जितने सारे मैसेज मैंने रिप्लाई कर दिया, बाकी सेम सेम मैसेज है। तो यहाँ तक वो वीडियो को यहाँ तक ही लिए रखते हैं, बिकॉज बाकी जितने भी कमेंट्स हैं थोड़े पुराने हैं और वो कमेंट भी सेम सेम है, सारे क-, कमेंट का ज़्यादातर एक ही पेमेंट, पेमेंट रिलेटेड ही होगा। तो इतना ही वीडियो को रखते हैं। आने वाले समय में आपको जीसी केउंझर का वीडियो बना दूंगा, सिलेबस कैसे डाउनलोड करते हैं उसका एक वीडियो बना दूंगा, और उसके बाद आपका एडमिशन का पूरा प्रोसेस बता दूंगा, हॉस्टल अलॉटमेंट के बारे में पूरा अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा, इंटरनल स्लाइडिंग के ऊपर बना दूंगा। तो इस वीडियो को यहीं पर ही समाप्त करते हैं। तो मिलते हैं एक और फ्रेश और अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, जय हिंद एंड वंदे मातरम।